ग्लाइकोलिसिस में ATP यूज़ होता है, प्रोड्यूस होता है। ATP इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में प्रोड्यूस होता है। इतनी सारी जगहों पे हम ATP का नाम सुनते हैं। बहुत कंफ्यूजन होता है, बहुत सारे रिक्वेस्ट आए हैं मुझे ATP को लेके कि मैम प्लीज़ इस पे वीडियोस बनाइए, इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन दीजिए। Hello everyone, welcome to your channel with me Namrata on make it simple. तो आज का जो हमारा सिंप्लीफिकेशन टॉपिक है वो है ATP. तो फिर चलिए सिंप्लीफिकेशन स्टार्ट करते हैं। ATP energy currency के रूप में हम जानते हैं, ये पावर बैंक है, है ना। सारी जो भी बायोलॉजिकल रिएक्शंस होती हैं, जो मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस जो होती है, ATP बहुत ही इम्पॉर्टेंट बायोलॉजिकल कंपाउंड है, है ना, क्योंकि इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है। मसल्स कंट्रैक्शन में इसका यूज़ होता है, नर्व इम्पल्स प्रोपगेशन में इसका यूज़ होता है, पॉलीमर के सिंथेसिस में, केमिकल सिंथेसिस में, या फिर ATP की जो रिक्वायरमेंट होती है वो आरएनए और डीएनए की सिंथेसिस में भी होती है। इसके साथ ही DNA replication या फिर डीएनए ट्रांसक्रिप्शन में ATP कंज्यूम होती है। तो इतना इम्पॉर्टेंट चीज़ है ATP. तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ATP का फुल फॉर्म क्या होता है। ATP शॉर्ट फॉर्म है, है ना, किसका? Adenosine triphosphate. तो यहाँ पे आप देखिए इससे ATP बना है, है ना, इसका शॉर्ट फॉर्म है Adenosine triphosphate का। यहाँ पे आप देखिए किन किन चीज़ों से मिलके ये बना है। एडेनिन, ठीक है, यहाँ पे ओसिन लगा हुआ है, तो ये दो चीज़ों का कंबाइन है। किन किन चीज़ों का? एडेनिन का प्लस राइबोज शुगर। जब आप डीएनए पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमने नाइट्रोजनस बेस पढ़ा हुआ है ना, प्यूरिन एंड पायरिमिडिन। तो ये वो चीज़ है, है ना, उसमें शुगर इसमें यूज़ हो रही है, राइबोज शुगर, है ना, और इसके साथ ये ट्राइफॉस्फेट यूज़ हो रहा है, मतलब तीन PO4 मॉलिक्यूल यूज़ हो रहे हैं, इसलिए हम ट्राइफॉस्फेट कह रहे हैं, है ना। तो ये हो गया ATP, एडेनिन प्लस राइबोज, ये क्या बन गया? एडिनोसिन, ठीक है। तो हम इसको एडिनोसिन ही लिखेंगे, adenosine plus phosphate PO4 group, है ना। तो इसमें तीन पॉसिबिलिटीज हैं। जब एक फॉस्फेट ग्रुप रहेगा इसमें तो ये कहलाएगा एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट। मोनोफॉस्फेट मतलब एक फॉस्फेट ग्रुप है। जब यही चीज दो होंगे तो ये कहलाएगा एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। और जब फॉस्फेट तीन ग्रुप होगा PO4 तो ये कहलाएगा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। आई बात क्लियर कि AMP क्या है, ADP क्या है और ATP क्या है? कुछ नहीं है, सिर्फ फॉस्फेट ग्रुप का नंबरिंग है। जितने नंबर में रहेंगे फॉस्फेट ग्रुप उतना वो कहलाएगा। एक रहेगा तो मोनो, दो रहेगा तो डाई, तीन रहेगा तो ट्राई। आई बात क्लियर? अब चलिए हम इसके स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। तो पिक्चर में आप देख के कुछ समझ पा रहे हैं कि ये स्ट्रक्चर किन किन चीज़ों से मिलके बना है? कुछ ये याद आ रहा है आपको? जब हम नाइट्रोजनस बेस पढ़ते हैं, जब डीएनए का मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, तो यहाँ पे ये चीज़ आती है, राइट। ये हमारा एडेनिन और ये राइबोज शुगर, राइट। और यहाँ पे ये है हमारे फॉस्फेट ग्रुप। ये इतना पार्ट है। हमने डीएनए का मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है। अगर आपको ये सब समझने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप video वहाँ से देख सकते हैं, तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो ये है स्ट्रक्चर हमारा एडेनिन का। यहाँ से यहाँ तक है हमारा ये राइबोज शुगर, राइबोज शुगर, और फिर ये चीज़ हो गई। और ये दोनों मिल के, जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं, ये क्या बन जाएगा, एडिनोसिन, राइट। अब ये जो एडिनोसिन है, जब एक फॉस्फेट को लेगा तो ये कहलाएगा AMP, जब ये दो फॉस्फेट को लेगा तो ये कहलाएगा ADP। क्लियर हो रही है चीज़? और जब ये तीनों फॉस्फेट को ले लेगा तो ये कहलाएगा ATP, राइट। ये पहला फॉस्फेट, दूसरा और तीसरा, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रक्चर है किस चीज़ का, ATP का मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है। आ, हो रही है सारी चीज़ें क्लियर आपको? तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे सारे बॉन्ड तो ठीक है, ये कुछ हाईलाइटेड बॉन्ड आपको यहाँ दिख रहे हैं। एक्चुअली होता क्या है कि जो ATP, मान लो कि एक आदमी है जो कुछ मटके को अपने सर पे लेके चल रहा है, ठीक है। उसकी कैपेसिटी है तीन मटके एक बार में वो रख सकता है अपने सर पे। अब उसको क्या करना है कि एक जगह से दूसरी जगह पे वो पानी वाले मटके को पहुंचाना है, ठीक है। तो क्या होता है कि एक से दो मटके जो पानी के भरे हुए रहते हैं तो उसको उसको ट्रांसफ़र करना इजी हो जाता है, लेकिन जब तीसरा आता है तो थोड़ा सा उसके लिए ये डिफ़िकल्ट हो जाता है। ऐसा नहीं कि उसका तो काम ही यही है कि वो नहीं कर पाएगा, करना उसको यही है, लेकिन हल्का सा डिफ़िकल्टी उसको फील होती है तीनों मटकों को रखने में। तो जो थर्ड वाला मटका है वो काफ़ी वो प्रेशर से और बहुत ही मतलब मजबूती से उसको पकड़ता है, एक्स्ट्रा एनर्जी लगती है उसको एक जगह से दूसरी जगह में उसको ट्रांसफ़र करने में, उसको पकड़ के रखने में।
एक मटके को जितनी जल्दी हो सके उसे हटा देना चाहता है।
चीज़ें हो रही हैं क्लियर, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही चीज़ होती है, जो एडिनोसिन है वो तीन फास्फेट को कैरी करता है, ठीक है, लेकिन जो ये तीसरा वाला फॉस्फेट है, यहाँ पे जो आप बॉन्ड देख रहे हो ना, ये हमारा जो बॉन्ड है ना, ये और ये ये हाई एनर्जी बॉन्ड है, ये हाई एनर्जी वाला बॉन्ड है, ये बहुत जल्दी रिलीज होने के लिए रेडी होता है कि बस हमको बस जल्दी से छोड़ दो। जैसे कि एक स्प्रिंग है, उसको हम प्रेशर से दबा के रखें, ठीक है, प्रेशर बहुत एनर्जी के साथ उसको दबा के रखें, लेकिन हल्का सा भी मतलब उसको अगर टाइम मिला तो वो तुरंत वापस अपने शेप में आ जाएगा, वापस से एनर्जी को रिलीज कर देगा, ठीक है। तो उसी तरीके से ये जो है ना, बहुत प्रेशर से ये बॉन्ड बना हुआ है, हाई एनर्जी वाला बॉन्ड है, इसको जल्दी से जल्दी रिलीज होना है। जैसे भी इसको मौका मिलेगा ये अपना एक फॉस्फेट को यहाँ से रिलीज कर देगा। हाइड्रोलिसिस के द्वारा फॉस्फेट यहाँ ग्रुप यहाँ से रिलीज होता है। ATP है वो एनर्जी को रिलीज करके ADP में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब कि जो ATP है वो टर्मिनल फॉस्फेट ग्रुप के हाइड्रोलिसिस के द्वारा एनर्जी को रिलीज करता है, ठीक है, और ADP का फॉर्म करता है। और इसी प्रोसेस के द्वारा जो लिविंग सेल में एनर्जी कंज्यूम होती है, ठीक है, और या फिर ATP से ADP का बनना या फिर ADP से ATP का बनना, मतलब एक्सचेंज जो है वो चलता रहता है। अब हम देखते हैं कि ATP वर्क कैसे करता है। ATP जो है किसी भी केमिकल कंपाउंड के साथ अटैच होता है। हमने इसको एक्स मान लिया है क्योंकि ये कोई भी कंपाउंड हो सकता है, ठीक है। और इसके बाद क्या करता है कि ये जो एक्स कंपाउंड है वो फॉस्फेट के साथ अटैच हो जाता है जो कि ATP द्वारा प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। ये कोई एक्स कंपाउंड है जो कोई भी केमिकल कंपाउंड हो सकते हैं, क्योंकि लिविंग सेल्स में तो बहुत सारी रिएक्शन चलती रहती हैं, तो वो कोई भी एक रिएक्शन आप यहाँ पे मान लीजिए। बेसिक मैं कॉन्सेप्ट आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि एक्चुअली होता क्या है। तो ATP किसी भी केमिकल कंपाउंड के साथ अटैच होगा जिससे वो अपना फॉस्फेट ग्रुप उस कंपाउंड को दे देगा। तो यहाँ पे वो कॉम्प्लेक्स बन गया और यहाँ पे क्या बन जाएगा, ADP, क्योंकि इसने अपना एक फॉस्फेट ग्रुप ये एक्स कंपाउंड को दे दिया है। तो इस तरीके से क्या होता है, एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है। यहाँ पे जो हाई एनर्जी वाला बॉन्ड था वो रिलीज होके एक फॉस्फेट ग्रुप यहाँ से निकल जाएगा। अभी तक हमने जो भी बताया आपको चीज़ क्लियर हुई। अब हम देख लेते हैं कि ATP का प्रोडक्शन कहाँ होता है। वैसे तो जो ATP का प्रोडक्शन है वो हमारी जो तीन मेन जो पाथवेज हैं उसके दौरान होता है यूकैरियोट्स में। जैसे ग्लाइकोलिसिस में ATP का प्रोडक्शन होता है, टीसीए साइकिल में, ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन में, बीटा ऑक्सीडेशन जैसी जो पाथवेज होती हैं उनमें ATP का प्रोडक्शन होता है। तो यूकैरियोटिक सेल में जो माइटोकॉन्ड्रियल की सेल मेम्ब्रेन होती है वहाँ पे कैसे ATP का सिंथेसिस होता है, ठीक है। तो mitochondria का मेम्ब्रेन है, outer membrane and inner membrane, ठीक है। यहाँ पे mitochondria की मेम्ब्रेन पे यहाँ पे एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है जिसे हम ATP सिंथेटेज कहते हैं, ठीक है। इसका कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है, राइट, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे F0 और ये F1 पार्ट है, ठीक है।
जो प्रोटॉन्स होते हैं, यहाँ पे हमारे पास जो प्रोटॉन्स हैं वो सेल मेम्ब्रेन से होता हुआ ATP सिंथेटेज से होता हुआ इन, इनसाइड एंटर करता है, ठीक है। यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि जो mitochondria की ये जो मेम्ब्रेन है वो नॉर्मल आयंस के लिए इम्पर्मिएबल है। ये जो विशेष रूप से जो प्रोटॉन्स है ना, मेम्ब्रेन के बाहर कलेक्ट होके इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल डिफरेंस उत्पन्न करते हैं, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल डिफरेंस है ना, इसकी वजह से ये जो ATP सिंथेटेज है ना, ये क्या करता है कि ADP मॉलिक्यूल फॉस्फेट के साथ अटैच होके ADP से ATP का फॉर्मेशन करती है, राइट। इस तरीके से यहाँ पे ATP का फॉर्मेशन होता है। अब जो ATP है वो जहाँ पे इसकी ज़रूरत होगी, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर इनका मूवमेंट होता है, राइट। जहाँ पे भी इसकी ज़रूरत होगी वहाँ पे ATP अपना एक फॉस्फेट ग्रुप रिलीज करके ADP में कन्वर्ट होगा और फिर वापस से यहाँ आके ADP जो है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के साथ अटैच होके वापस से ATP का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। ATP का यूज़ सोडियम पोटेशियम पंप में यानी कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट में भी होता है। तो आई होप आपको ATP में अब कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा कि ATP क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है और ये कहाँ कहाँ यूज़ होता है, इसको क्यों energy currency बोलते हैं, ठीक है। अगर फिर भी कहीं पे आपको कोई कंफ्यूजन हो या कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। video अगर हेल्पफुल लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं अगले video में।